हेलो फ्रेंड्स, मैं umashankar, आप देख रहे हैं US tech channel. और आज हमारे पास है एक जियो का F90M black mobile. ये मोबाइल है और इस वीडियो में हम आपको इसमें जो 50% की जो समस्या होती है, क्योंकि कई बार होता है कि मोबाइल 50% से ना ही ज़्यादा चार्ज होता है ना ही कम चार्ज होता है, और ये स्विच ऑफ में जो है चार्जिंग शो दिखाता है और स्विच ऑन होने पर ये चार्जिंग का सैम्बल भी नहीं दिखाता है। तो ये प्रॉब्लम इसमें थी बोर्ड में, तो इस प्रॉब्लम को हमने सॉल्व करके बताया है। और इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ बताने वाले हैं कि कहाँ से इसका फॉल्ट जो है, इस समस्या का फॉल्ट आता है। तो ध्यान से देखें, वीडियो को ज़रा भी स्किप ना करें, क्योंकि इस समस्या से संबंधित सारी जानकारी हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर इस तरीके की आपके पास समस्या आ रही हो कि मोबाइल हमारा 50% डायरेक्ट बताता है, वो भी स्विच ऑफ पे, और स्विच ऑन पे कुछ भी सैम्बल चार्जिंग का नहीं दिखाता है, तो ऐसी कंडीशन में सबसे पहले आपको मल्टीमीटर से ये वाला क्रॉप, ये बीच वाला चेक करना है। तो हम अभी चेक करके आपको दिखा देते हैं। मल्टीमीटर को बजर रेंज पे सेट कर देना है। तो ये हमने कर दिया है। तो आपको ऐसे चेक करना है, ये रेड वाली क्रॉप को ग्राउंड पर रख लेना है, जैसे हमने इसको ग्राउंड पर रख दिया है, और ये बीच में चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि बीच वाले पॉइंट पे हमारे अगर वोल्टेज कुछ मिल रहा है तो ये समस्या हमारी यहाँ से नहीं है, ठीक है। और दूसरे नंबर पे आता है ये चार्जिंग जैक। तो चार्जिंग जैक हमारा सही है कि नहीं है, उसके लिए सबसे पहले अपन को चार्जर इसमें लगा देना है। और जैसे ही चार्जर लगाएंगे अपन, और ये बगैर बैटरी के अगर ये चालू होता है, ये इस तरीके से चालू और बंद होता है, तो आप समझ लीजिए कि हमारा चार्जिंग जैक भी बिल्कुल ओके है, ठीक है। तीसरी प्रॉब्लम है, आप एक बार बैटरी को भी दूसरी डाल के चेक कर लें। अगर यहाँ से और जैक भी हमारा दोनों चीज़ें बिल्कुल सही हैं तो फिर एक बार बैटरी दूसरी आप डाल के चेक करें, तो आपकी समस्या का समाधान जो है हो जाएगा।
तीन समस्या हमने आपको बता दी हैं। और चौथी समस्या जो है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये चार्जिंग जैक जो है यहाँ पे जो प्रिंट आउट हो जाते हैं, कई बार नए मिस्त्री जो होते हैं उनके द्वारा कई बार चार्जिंग चेंज की जाती है तो प्रिंट इसके उखड़ जाते हैं और वो पॉजिटिव सिरा और माइनस सिरा खाली जोड़ देते हैं, तो इसके वजह से भी ये समस्या आ जाती है। तो इसका जो हम डायग्राम आपको इस वीडियो में बना के किस तरीके से इसके जंपर जो है आपको लगाने हैं वो हम स्टेप बाय स्टेप एक एक करके आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को ज़रा भी स्किप ना करें, क्योंकि यहाँ पे जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ हम आपको बताने वाले हैं। तो इसको रख देते हैं एक साइड और डायग्राम के द्वारा आपको हम बना के दिखाते हैं कि किस तरीके से इसमें अपन को जंपर लगाने हैं और क्या क्या करना है। इसको रख देखते हैं एक साइड। तो सबसे पहले मान लीजिए कि ये हमारा मोबाइल का पीसीबी हो गया है। अब पीसीबी में ये हमारा जैक लगा हुआ है, चार्जिंग जैक। ये मान लीजिए चार्जिंग जैक हमारा लगा हुआ है, ठीक है। तो चार्जिंग जैक के बगल में आप देख सकते हैं ये दो पॉइंट हैं, ये दो पॉइंट, तो ये हमने एक ये बना दिया है और एक ये बना दिया है। और चार्जिंग जैक के पीछे जो है 5 पॉइंट होते हैं, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये और एक ये, यानी कि हमारे ये पांचों पॉइंट बन चुके हैं। तो ये हमारा जैक जो है कंप्लीट हो गया है। अब आइए चार्जिंग जैक के जस्ट बगल में एक आईसी होता है, ये मान लीजिए आईसी हो गया, इसके बगल में एक कंपोनेंट हो गया, इसके बगल में VBUS करके लिखा हुआ है, तो ये चार्जिंग का हमारा यहाँ पे चार्जिंग का सैम्पल जो है अपन को मिलता है। और ये एक और भी जस्ट बगल में है, ये ग्राउंड, तो ये ग्राउंड है, ग्राउंड अपन को यहाँ से भी मिलता है। तो ग्राउंड ये तो आप समझ ही सकते हैं ये ग्राउंड है, ठीक है। तो अभी अपन को देखना ये है कि अगर हमारे इसके चार्जिंग के प्रिंट जो है आउट हो जाते हैं, चार्जिंग पोर्ट अगर हमारे आउट हो जाते हैं, उखड़ जाते हैं, तो किस तरीके से समस्या का समाधान जो है करना है।
तो वो अपन को जंपर लगाने कैसे हैं वो हम आपको बता देते हैं। तो ये हमारा इसका पॉजिटिव सिरा है और ये माइनस सिरा है, ये और ये, और ये तीन USB से संबंधित सिरा होते हैं बीच के। तो अगर इस तरीके की आपको समस्या आती है तो ये जो पॉजिटिव सिरा है ये आपको ये चार्जिंग के सिरे से लेके आपको इस पे जोड़ देना है जंपर को पॉजिटिव सिरे से यहाँ पे, यानी कि इस पे BUS करके जो लिखा हुआ है उस पे ये सिरा हमारा जुड़ जाएगा, ठीक है। और ये ग्राउंड है, तो ग्राउंड को आप सीधा सीधा या ऐसे भी जंपर दे सकते हैं, ठीक है। और अब ये समस्या कहाँ से आती है, ये दूसरा जो सिरा है हमारा, ये जो दूसरा सिरा है दूसरे नंबर का, पॉजिटिव के दूसरे नंबर का जो सिरा है, आपको सीधा ले जाके ये DM करके, ये दूसरे नंबर जो नीचे जो सिरा है DM करके है, इसमें DM लिख देते हैं। तो ये दूसरे सिरा को अपन को DM पे इस पे लगा देना है, ठीक है। और तीसरा सिरा जो है, तीसरे सिरे को ये DP है, ये DP यहाँ पे लिखा होता है। फ्रेंड्स हमारे मार्कर जो है कम चल रहे हैं तो आपको हम स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। जो DP है, जो ये भी सही नहीं चल रहा है, जो DP है यहाँ से उठा के इसको तीसरे नंबर पे जोड़ देना है। और ये चौथा जो होता है ये किसी काम का नहीं है, आप इसका इस्तेमाल ना भी करें तो कोई दिक्कत नहीं है, और कर देते हैं कोई दिक्कत नहीं है, फ़िलहाल इसकी ज़रूरत नहीं है और इसको आप छोड़ दें। तो आप इस तरीके से अगर जंपर लगा देंगे तो आपकी इस समस्या का समाधान जो है 100% हो जाएगा और कोई भी दिक्कत समस्या जो है आपको नहीं होने वाली है। और 100% आपकी ये गारंटी है कि आपका समस्या का समाधान हो जाएगा। इस तरीके से आपको जंपर इसमें लगाने हैं, ठीक है। तो इस बोर्ड को हमने इसी तरीके से सुधारा है। आप देख सकते हैं कि जंपर इसमें लगे हुए हैं, तो कुछ प्रिंट इसके उखड़े थे, कुछ नहीं उखड़े थे, तो हमने कहा कि आपको सारा ही डिटेल बता देते हैं कि कहाँ से कहाँ पे ये जंपर लगने हैं। तो एक बार फिर से बता देते हैं, ये यहाँ पे डीपी है, इसको डीपी को ये तीसरे पॉइंट पे जाएगा ये वाला। और चार्जिंग के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण होता है वो चार्जिंग अगर नहीं भर रही है और चार्जिंग शो कर रही है ऑफ में, तो पॉजिटिव सिरे के जस्ट बगल वाले पॉइंट से इस तरीके से एक जंपर लेके डीएम जो लिखा है उस पर आपको इस तरीके से जंपर मार देना है एक, ठीक है। और पॉजिटिव सिरे को डायरेक्ट यहाँ पे जोड़ देना है, यानी कि जो हमने दिखाया है इस पे बी बस जो लिखा हुआ है BBUS। और यहाँ पे नहीं जोड़ सकते हैं तो यहाँ पे भी जोड़ सकते हैं आप। ये जो कैपेसिटर लगा है इसके इसी साइड, जो यहाँ पे कैपेसिटर लगा है इसके इसी साइड जोड़ देना है पॉजिटिव सिरे को, ठीक है। और जो ग्राउंड है हमारा, जो माइनस होता है ये ग्राउंड, ये आप यहाँ पे जोड़ दें, ये ग्राउंड होता है। यहाँ पे नहीं जोड़ना है तो आप यहाँ से ही उठा के और इसी की बॉडी पे आप जोड़ सकते हैं चार्जिंग जैक की, क्योंकि यहाँ पे भी ग्राउंड आता है। यहाँ पे भी जोड़ सकते हैं आप और यहाँ पे भी जोड़ सकते हैं। जहाँ पे भी आपको ग्राउंड मिलता है वहाँ पे आप जोड़ सकते हैं, यहाँ पे भी जोड़ सकते हैं, इस पे भी पट्टी पे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आपकी समस्या का जो है समाधान 100% हो जाएगा। और ये मोबाइल जो है 50% जो चार्ज होता है उसकी जो समस्या है उसको हम सही करके आपको बता रहे थे और उसका पूरा डायग्राम हमने बना के दिखाया है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो हमारा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ बगल वाली घंटी को भी दबा देना ताकि इसी से संबंधित जो भी वीडियो हो आपके पास सबसे पहले पहुंचते रहें। Thank you.